हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू सीम्टी केडियर में का ट्विटोरियल में आपका सहागत है मैं रमन कुमार आज लेकर आए एक निया वीडियो जिसमें की देख सकते हैं अभी आपका इंगलिस स्टार्ट करने जा रहे हैं जो कि आपके आपके 9 जो अभी आपका एक्जाम होने आपके बसंस की आपका इंगलिस से पूछता है, gliel में पूछता है, airport authority में, NTPC में, SSC में तो बहुत बहुत सारे葉न में पूछते हैं इस से- इंग्लिस से इससे सबसे इमपर्टेंट ग्रामर का है वह है आपका टेंस जो कि हिंदी में अगर बोले तो तो कांल और यह हम लोगों को चैनल को सबस्क्राइब कर ले irm बिल आइकोन को प्रेस करिए अचा वोट व्यूस्ब्ष चांगों नहीं है दा द HA ही वी मॉड़न को अग्रेस से चलते खाइगा और प्रेस चांगों एक चैनल को सब्सकुषलाइब करए हैं नो भी बिल को Bocya तो सबसे पहले टेंस देख लेते हैं जो की काल काल जिसकों की समय भी बूलते हैं तो इसमें सिंप्ली जो डिफिनेशन है कि टेंस आपका डिफाइंड आज दा फॉर्म अब वर्विच इंडिकेश दा टाइम अन दा इस्टेट ओफ एक्सन और इभेंट तो सिंप्ली काल मतलब समय हो गया आपका जो कि जिसे आपके कि अभी क्या हो रहा है पहले क्या हुआ था और आगे क्या होगा तो यही आपका समय ही है तो सबसे इंपॉर्टेंट समय ही होता है तो इसमें आपका क्या होता है कि जिसे परजेंट टेंस की बात करें तो यानि कि बरतमान में अभी हम लोग जो कर रहे हैं, वो अपका present tense हो गया पास तेंस हो गया कि पहले आज से पहले हमने जो किया था वो आपका past tense हो गया यानि कि भूत पंश्य का उता है बरतमान काल और future यानि हम future में आगे हम कल, उसके बात, 2 साल बात, 4 साल बात, 20 साल बात हम लोग जो करेंगे तो वो हो गए आपका future tense यानि की भविस्य काद तो इसमें tense के आपके तीन पार्ट हो गए present tense, past tense, future tense उसके बाद आपका आता है present tense सबके चार जितने भी तीन टेंस हैं उसके चार फिर से टाइप से सिम्पल परजेंट जिसको परजेंट इंडिफिनिट भी बोलते हैं फिर परजेंट कांटिनिवस जिसको की आपको परजेंट इंपरफेक्ट भी बोलते हैं फिर पर्जेंट अ फिर आपको पर्जेंट पर्फेक्ट फिर आपके coverage continuous सो है, simple Past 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 Indefinite ばい पर्जेंट s ऐसर पर्फेक्ट कोन्टिनियवस या फिर पर्ष्ट इंपर्फेक्ट बोल सकते हैं पर्जेंट पर्फेक्ट पासर परफेक्ट बोलते हैं तो इसमें है a tense expressing an action that is currently going on or habitually performed or a state that currently or generally exists यानि कि आपके बरतमान में जो भी हम कर रहे हैं जो भी कर चुके हैं बरतमान में वो आपका बरतमान काल होता है पर जे इन tense होता है इसमें simply क्या-क्या होता है जैसे कि जो हम habit की बात करें habit जैसे हो गया practice हो गया repeated action हो गया permanent activity हो गया general truth हो गया यह सारे आपके present in definite में आते हैं और जैसे कोई idea आप express कर रहें एडवर्ड से जैसे usually never occasionally sometimes normally generally always frequently rarely तो यह सारे आपके इसमें आ जाएंगे आप इसमें देख लेते हैं present in definite tense की बात करें तो present in definite में अगर हिंदी में बोलें कि जैसे कि मैं जाता हूं मैं जाता हूं that means कि I go तो इसमें क्या होता है कि जो आपका subject होता है subject यहां पे क्या है जैसे यहां पे I work है यहां करता हूं काम करता हूं यहां पे है I आई क्या हो गया है यहां पे subject हो गया और week क्या हो गया आपका यह आपका भर्व हो गया इसको ब böyle past 물one यहां कि मैं काम करता हूं मैं काम करता हूं अई work जा से I love मैं प्यार करता हूं आई लब जाता हूं आई गो तो इसे ही फिर नेश्ट देख लेते हैं परजेंट इंपर्फेक्टेंस भी बोलते हैं तो इसमें क्या है कि हिंदी में अगर बात करें तो इसका होता है जैसे मैं जा रहा हूं मैं खा रहा हूं मैं वर्क कर रहा हूं मैं मैं काम कर रहा हूं मैं प्या रहें इसे चीजें गया जाता हूं आप कर चुका हूं तो वह सारे आपके परजेंट परफेक्टेंस होते बात करें तो उस में आपका होगा जैसे कि मैं करता रहा हूँ, मैं खाता रहा हूँ, तो ऐसे चीज़े रहेंगे, जैसे I have been working, I have been loving, I have been going, I have been coming, तो ऐसे चीज़े आपके present perfect continuous में होंगे, तो यहां से present definite की बात कर लेते हैं, तो पहले देखिए जैसे कि do, dutch, यूज होगा, तो अब इसमें present continuous में mhr यूज हो बोलते हैं, और जो आपके जैसे work, work हो गया, लव हो गया, आपके eat हो गया, यह सारे जितने भी हैं, यह सारे आपके होते हैं, main भर्व, जिसको की principle भर्व, मुख, किडिया बोलते हैं, तो हम लोग भर्व, यह सारे भी separately separately परहेंगे, अभी पहले हमने train से start किया है, तो इसम यह सारे आपके क्या है, helping verb है, present perfect में क्या लगेगा, hedge और have लगेगा, तो उसमे अभी रूल बताऊंगा कि कब hedge लगता है, कब have लगता है, तो यह भी auxiliary verb है, present perfect continuous में, hedge, have लगेगा, plus been लगेगा, यानि कि has been, have been, यह लगेगे, तो next देखते हैं, next आप देख सकते हैं, present in definite tense की तो यह क्या है, it is used to denote scientific facts, universal truth and work done on daily basis, तो daily basis पे जैसे scientific facts, universal truth है, universal truth है, universal truth है कि आपके sun rises in the east, तो यानि कि sun जो है, जो सुरी है, पूरब में होता है, यह universal truth है, फिर्थ भी गोल है, अर्थ ही जराहूं, तो यह आपके क्या है, आपके universal truth है, तो ऐसे चीज़े आपके present in definite में होत है, जैसे sentence के types होते है, assertive, negative, interrogative, interrogative, negative, तो यह सारे तो इसके अलग-अलग rule है, जैसे आपका sentence होगा, वाक्य होगा, उसके according आपको rule लगाना है, जैसे आपके तो यह अगर assertive है, तो subject है, पलस V1, यानि कि जो आपका मुख किरिया इसी बात में किया, principle भर्व की, तो उसका first रूप है, तो V1, पलस क्या है, SES, SES तब लगेगा, जब आपके, जैसे कि first person आपके है, first person में क्या होता है, first person, यह जैसे आपके first person है, और यहाँ आपके, जैसे कि singular, और यह आपके, plural, यह number है, plural number, तो first person में क्या होता है, आपके अगर first person की बात करें, तो singular में I होता है, plural में आपके V होता है, second person की बात करें, second person की बात करें, तो U होता है, यहाँ भी आपके U होता है, singular में भी U, plural में भी U होता है, third person की बात करें, तो इसमें आपके जैसे ही, सी, इट और इसमें होता है दे, कोई भी ये नाम हो गया, प्लेस हो गया, ये सारे आपके आते हैं, थर्ड परसन के सिंगुरल नंबर में, तो और पुलरल नंबर में आपके दे आते हैं, तो जैसे भीवन एस और येस लगेगा तब, जब आपके परसन का सिंगुरल नंबर होगा, तो उसके अंत में एस या इस लगेगा, और उसके बाद अबचेक्ट लगेगा, तो इसका एक मतलब, अभी मोडर्न जो आपके ग्रामर है, तो इसमें इसे भी फोर भी फाइब करके बनाया गया है, तो उसके एक और जैसे मैं बात करूँ तो इस और इस या आप समझ देजे कि थर्ड परसन के सिंगुरल नंबर के अंत में एस या इस लगता है, उसके बाद आपका अबचेक्ट लगता है, जैसे कि आप देखते हैं यहाँ पर सी राइट से लेटर, सी क्या हो गया, सी है थर्ड परसन के सिंगुरल नंबर हो गया आपके भर्व हो गया यहाँ से my role a letter A letter यह क्या हो गया आपके सब्जेक्ट और यह आपका धी तो यह थे आपके assertive rule, next बात कर लेते हैं, negative rule की, that means negative sentence के रिए नकारात्मक यानि की जैसे कि मैं नहीं खाता हूं, मैं नहीं जाता हूं, तो ऐसे अगर नहीं का रहे, नकारात्मक sentence रहे, negative sentence रहे, तो उसके लिए क्या होता है, तो सबसे पहले क्या करते है, subject लेते हैं, फिर लगता है, do का, कि जब आपके third person हो, second person हो, के दोनों number, singular puller दोनों, और third person के puller number में आपके do not लगता है, और आपके third person के singular number में does not लगता है, उसके बाद आपका b1, normal भर्भ है, फिर आपका object, फिर आपका object, तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, कि c does not write later, यानि कि वह प object, does not, तो does not है, क्योंकि does not इसलिए है, कि c क्या है, third person के singular number में है, और right यानि कि यह आपका है, b1, a letter यह आपका क्या है, object, अगर यहीं पे रहता है, कि जैसे मैं पत्र नहीं लिखता हूं, तो subject क्या तब कैसा होता, तब होता, I do not write a letter, तो यह I क्या हो गया, first person का singular number हो गया, वो ऐसे ही we do not, you do not, they do not, तो ऐसे आपके होंगे, next बात कर लेते हैं, interrogative rule की, तो इसमें क्या है, कि जैसे आपके question mark वाले जैसे हैं, यानि कि question किसी से आप कर रहे हैं, कि तुम खाते हो, तुम पत्र लिखते हो, तुम प्यार करते हो, तुम प्यार करते हो, इसमें interrogative में जाते हो, तो अगर ऐसे sentence हो, तो उसमें क्या है, कि interrogative होता है, तो उसमें क्या करते हैं, सबसे पहले do या judge लगाते हैं, तो do कब लगाते हैं, तो same आपके जो first person और second person के दोनों number, singular puller दोनों में, third person के puller number में do होगा, और आपके third person के singular number में judge होगा, उसके बाद आपका subject फिर भी one होगा, फिर object होगा, जैसे यहाँ पे आप देख सकते है, does see write a letter, that means कि क्या वह पत्र लिखती है, वह इसे ही, do I write a letter, क्या में पत्र लिखता हूँ, do you write a letter, इसका मतलब क्या होगा, क्या तुम पत्र लिखते हो, तो वहाँ पे आपके do किसमें लगा, आपके, जो first person second person, second person, और आपके third person के puller number में आपको लगेगा, third person के similar number में डज लगेगा, तो यहाँ से उसके बाद question mark आएगा, क्योंकि आप question कर रहे है, next बात करें, तो यह है interrogative negative assertive rule, तो इसमें क्या है, कि इसमें आपके, जैसे कि question mark तो है ही आपके, यानि कि question तो आप कर ही रहे है, उ उसमें question plus negative, यानि कि interrogative plus negative sentence है, यानि कि जैसे कि पूछ रहा है, कि क्या तुम नहीं जाते हो, क्या तुम नहीं खाते हो, ऐसे अगर है, कि does he not write a letter, जैसे राम, क्या राम नहीं खाता है, क्या स्याम नहीं जाता है, क्या स्याम नहीं जाता है, तो ऐसे अगर रहेंगे word, तो उ कि जए đूदर गडेके टीled अने की यहाँ से आपका क्या हुआ और क्या है सब्जेक्ट लग गया फिर आपका नोट लग गया दिए कि अगे थावां ऐना नहीं है अगर राम स्कeoΛ नहीं जाता है तो के तो नोट के लिए टुट इन राम नोट घू embrace स्कूल तो ऐसे होगे जैसे होगा कि क्या तुम स्कूल नहीं जाते हो तो क्या हो जाएगा वहाँ पे की डू यू नॉट गो टू स्कूल ऐसे होगे तो ऐसे में आपके यह रूल होता है डू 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 पलस सब्जेक्ट पलस नोट पलस भीवन पलस सब्जेक्ट यह थे आपक आपके present continuous होता है, इसमें देखते हैं, it is used to express an action taking place at a time of speaking, यानि कि मैं बोल रहा हूँ ऐसे कि at a time जो काम कर रहे हो वो आपके present continuous में आता है, that means कि आपके present imperfect में है, इसके भी rule, same rule है, सिर्फ यहां पर मैं बता दूँ आपके, कि जैसे first person है, फिर second person, फिर third person, singular, plural, तो first person में आपके I, यहां plural V, U, यहां पे he, see, it, name, place, जो भी है, यह आपके they, जैसे I, I के लिए, आपका लगता है, M, V के लिए लगता है, R, U के लिए लगता है, R, U के लिए लगता है, R, U के लिए लगता है, R, बाकि इस सबके he, see, and name के लिए लगता है, उसके이가 we can like, is लगता है तो जैसे यहाँ पे C is writing a letter, that means क्या हुआ कि वह पत्र लिख रही है, तो that means कि यहाँ पे C क्या हो गया आपके, subject, is आपका, यह helping verb हो गया, writing हो गया आपके, V1 plus ing, a letter हो गया, यहाँ पे, object, वैसे ही negative rule में, negative rule में सबसे पहले, subject, plus ismr, plus not लग जाएगा, आपके simply, इसमें not लग जाएगा, इसमें है कि C is not writing a letter, that means कि वह पत्र नहीं लिख रही है, simply not लग जाएगा, बाकि सब कुछ वही रहेगा, V1 plus ing, plus object, तो देख सकते हैं, C is not writing a letter, next बात कर लेते हैं, interrogative rule की, तो यहाँ पे, सबसे पहले, जैसे वहाँ पे do does लगता था, इसमें पूछ रहे हैं, क्या वह पत्र लिख रही है, यानि कि किसी तीसरे आदमी से पूछ रहा है, क्या वह पत्र लिख रहा है, लिख रही है, तो यहाँ पे क्या हो गया, इज, क्योंकि सी है, यह थर्ड परसन का सिंग्रल नंबर, यह आपके सब्जेक्ट, यह हेल्पिंग भर्व है, यह राइटिंग आपके यह आपके बीवन प्लस आई एंजी, और यह आपका ओब्जेक्ट और कुश्यन मार्क, यह आप देख सकते हैं, नेक्ट बात कर लेते यह क्या वह पत्र नहीं लिख रही है, तो इसमें इज, क्या के लिए, सी आपके यह सब्जेक्ट हो गया, यह आपके हल्पिंग भर्व, यह आपके नोट क्योंकि निगेटिव के लिए, राइटिंग भीवन प्लस आई एंजी, यह आपके अपके अब्जेक्ट, तो ऐसे आपको पर्जेक्ट में होता है, कि हम कोई भी काम, यानि कि पहले से कर रहे हैं, अभी जो बात कर रहे हैं, यानि कि पहले से हम कर रहे हैं, अभी जश्ट हमने फिनिस किया है, वह आपका पर्जेक्ट पर्जेक्ट, जैसे कि मैं खा चुका हूँ, यानि कि अभी आपके आपके hedge have के लिए है तो सेम जो person है आपके first person, second person और आपके third person यह singular यह आपके cool run तो I, V, U, यहां पे भी U, यह आपके he, c, ऐसे name, place, जो भी है they, तो आप क्या होता है जो आपके first person यह आपके I के साथ आपका have लगेगा, V के साथ भी have लगेगा, U के साथ भी have लगेगा, U के साथ have, D के साथ have सिर्फ आपके third person के जो singular number वाले हैं उनके साथ लगेगा आपका hedge और इसमें आपका क्या लगता है जैसे assertive rule है यहां पे subject plus hedge या have डिपेंड करता है अगर आपके third person का सिर्फ नमर है तो हैज लगेगा, बाकी के लिए have लगेगा, फिर भी 3 भी का मतलब भर्व का तीसा रूप और उसके बाद object यहां से जैसे जैसे see has written a letter इसका मतलब हुआ, तो जैसे see has written a letter that means इसका मतलब क्या हुआ कि वह पत्र लिख चुकी है, जैसे see has eaten a mango means वह आम खा चुकी है, जैसे कि मैं मैं जा चुका हूँ, ऐसे, I have gone, जैसे मैं school जा चुका हूँ, तो क्या हो जाएगा, I have gone to school, तो ऐसे, यहां पे आपका see क्या हो गया, subject हो गया, hedge आपका, यह helping verb हो गया, helping verb, चैहां auxiliary verb बोल सकते हैं, return आपका, भी 3 और later यह आपका हो गया, object, same negative rule के लिए क्या होगा, पहले subject, फिर has have, फिर not take extra में लग जाएगा, क्योंकि यहां का मतलब जैसे see has not return a later, that means कि वह पत्र नहीं लिख चुकी है, तो इसके लिए not लग गया, फिर भी 3, plus object, extra में सिर्फ not लगएगा, तो see has not return a later, that means कि वह पत्र नहीं लिख चुकी है, next बात कर लेते हैं, interrogative rule की, तो यहां प question बाला जो होता है, हम पूछते हैं किसी से कुछ, तो उसमें आपका interrogative होता है, तो इसमें जैसे कि इसका मतलब यह हुआ, कि क्या वह पत्र लिख चुकी है, क्या वह पत्र लिख चुकी है, क्या वह पत्र लिख चुकी है, क्या वह इसकूल जा चुकी है, क्या वह इसकूल gone to school तो ऐसे है इसमें होगा तो यहाँ पे हैज आपका देखी सकते है हैज है यह सबजेक्ट यह आपके भी थरी यह आपके अबजेक्ट तो सिंपल है नेश्ट बात कर लेते हैं इंट्रोगेटिव निगेटिव एसर्टिव यानि कि अब आपका पार्ट है ही साथ साथ आपके निगेटिव भी है तो सबसे पहले आपका हैज है फिर सबजेक्ट फिर आपके नोट फिर भी थरी फिर अबजेक्ट नोट है आपके निगेटिव के लिए यह हैं आपके कुश्चन बाला कुश्चन मार्क के लिए है यहां से हैं कि has see not return a later that means कि क्या वह पत्र नहीं लिख चुकी है तो simply has see not return a later तो simple present perfect tense हो गया next बात कर लेते हैं last part इसका present tense का present perfect continuous next बात कर लेते हैं यहां पे आपके present perfect continuous इसमें क्या है this tense shows the action which started in the past and is still continuing match that means that my Act ons कि आपका यहां कि यहांबका पता लगे गा कि यह कर घार हूं है जैसे किềनिम के वैं जाता रहा हूं मैं करता रहा हूं मैं पड़ता रहा हूं तैसे उसमें समय का फी रहेगा जैसे कि मैं 12 गंटे से पड़ता रहा हूं एक षिर्ट को पाक्डे करेगा कि 1 kara 1980 अब निखमें works 1990 हो गया पूझ मेरी खड़ा होता है और एक फमक्राय इसे आप का आएगा मैं 1980 से यहां पर रह रहा हूं 1980 जब मैं 1980 होङए यहां पर आपको लगेगा सिन्स का यूज होगा और यहां पर लगेगा तो यहां से फस्ट रूल देख लेते हैं असर्टी रूल्स यहां पर सबसे पहले सब्जेक्ट है जो आपका लग रहा था एक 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 श्टाम में लग जाएगा फिर बीवन प्लस आइंजी जो कि आपक पतर लिखती रही है वह पतर लिखती रही है इसका मतलब यह हुआ कि यहांनी कि पहले से ही लिख रही है अभी भी लिखी रही है तो जैसे कि मैं जाता रहा हूँ तो इसी में एक चीज और होता है तो जैसे अगर for की बात करो और since की बात करो तो यहां से रहेगा जैसे कि आपका c has been writing a later for two hours, that means क्या हो गया, कि वह पत्र लिखती रही है, दो घंडे से पत्र लिखती रही है, तो इसमें आपका c has been writing a later for two hours, तो जैसे कि आज है आपके 16th November, तो इसमें लिखा रहेगा कि वह 15th November से पत्र लिख रही है, तो वहां पर हो जाएगा since 15th November 2018, अगर उसमें लिखा रहेगा 15th November 2017, तो उसमें since लग जाएगा, तो इसे अगर जो निश्चित चीजें होती हैं, जो हो जुके हैं, उसके लिए since लग जाता है, और जैसे two hours, two days, ऐसे अगर चीजें हो, तो उसके लिए आपके, चाहिए two weeks, one weeks, ऐसे रहेंगे, तब उसके लिए for लगता है, तो इसमें इस type के भी आते हैं, तो यह आप ठिहान में रखिएगा, for और since का use, next बात करें, निगेटिव रूल की, तो इसमें जैसे subject, फिर has been, has have, फिर not been, फिर v1, फिर ing, प्लस object, अब जैसे हैं, कि she has not been writing a letter, इसका मतलब क्या हुआ, कि वह पत्र नहीं लिखती रही है, वह पत्र नहीं लिखती रही है, तो she has not been writing a letter, तो यहाँ पे आईसा आप नहीं ल सब्जेक्ट है, has not, negative के लिए, been, और फिर writing, यह आपके a letter, यह आपके object है, तो simple है, यहाँ से next बात कर लेते हैं, interrogative, यानि कि question mark वाला की question हम कर रहे है, जैसे ऐसे पूछेगा कि क्या वह पत्र लिखती रही है, ऐसा आप कर रहे है, क्या वह पत्र लिखती रही है, यानि कि यह आपका question mark हो गया, interrogative sentence हो गया, तो इसमें जैसे कि आपका has been writing a letter, तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहले has have, फिर आपके subject, फिर been, फिर b1 plus ing, फिर object, तो जैसे यहाँ पर है, has been writing a letter, अब इसी में ऐसा रहेगा कि क्या वह दो दिन से पत्र लिखती रही है, इसमें क्या हो ज 15th November 2018 से पत्र लिखती रही है, वहाँ पर क्या हो जाएगा, has been writing a letter, since 15th November 2018, तो ऐसा आपका इसमें रजगता है, next बात कर लेते हैं, interrogative, negative, assertive rule की, तो दोनों combine negative और interrogative, तो उसमें आपके has, have, see, not, been, फिर आपके b1 plus ing, फिर आपके object, इसमें जैसे रहेगा कि क्या वह पत्र न लेटर, तो ऐसे आपके इसमें रहेंगे, तो उसमें क्या होता है, कि जो इचाम में आएगा, तो आपको ऐसा sentence दिया रहेगा, आपको identify और option दिये रहेंगे, identify करके कौन सा आपका भर्व लगाना है, ये आपको उसमें पूछता है, चाहे आपके पहले क्या लगते है, हैज तो यहाँ पे क्या हो सकता है, देखिए, कि अर्थ ये आपका universal truth है, कि जो पिर्थ भी है, वो sun के चारों और घुमती है, चक्र लगाती है, तो उसके लिए क्या होगा, और अर्थ क्या होगा, ये third person का, singular number, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, simply moves, यहाँ पे तीन पार्ट दि सन, ये present indefinite का हो गया, next बात कर लेते है, question number two का, तो यहाँ पे है, I dash him only one letter of two row, अब यहाँ पे option है, sent, have sent, sent, तो यहाँ पे देखिए, इसका मत्तब क्या हुआ, कि अगर आप sent लेते है, यानि कि past indefinite की बात हो गई, लेकिन यहाँ पे है कि अगर I have sent him लिखते है, यानि कि म I have sent, यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, have sent correct हो जाएगा, so यहाँ पे I have sent, sent, यह क्या है, sent, sent, यह भी थरी है, और have, I कि साथ हो लगता है, I have sent him only one letter of two row, यहाँ से आपका have sent हो जाएगा, next बात कर लेते है, question number three की, यह है C, तो यह आप देख सकते है, यह third person, सिगरल number है, यह तो आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे है आपका worried about something, यानि कि वो डरी हुई है, मतलब को वो मतलब डर रही है, परजेंट की इसमें बात हो रहा है, तो इसमें डर रही है, यानि कि कि किसी चीज़ से इसा डर रही है, तो इसमें क्या होगा, आपके, कि looks भी हो सकता है, see looks यानि कि present indefinite में भी जा सकता है, और is looking भी हो सकता है, looking नहीं होगा, is looking होगा, तो यहाँ से दोनों चीज़े हो सकते हैं, आपके see looks worried about something, यानि कि वो दिखती है, तो see looks worried about something, और see is looking worried about something, यानि कि वो दिख रही है, तो यहाँ से दोनों आपके correct हो जाएंगे, looks भी होगे, और आपके is looking भी होगा यहां पे answer तो आपके option में कोई एक ही चीजे रहेंगे दो नहीं रहेंगे यहां पे क्या possibility है वो मैं बता रहाँ आपको next बात कर लेते हैं यहां पे question है he और यहां पे a male in this town तो a male in this town तो यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे option है have, has, is having तो is having का तो सवाली नहीं उठता is having होता नहीं है तो यहां से आपके तो यह देख सकते हैं a male in this town तो यहां से he है यह third person का singular number है तो इसके साथ क्या लगेगा have तो लगी नहीं सकता has लगेगा simply he has a male in this town next बात कर लेते हैं question number five की he here for last five यह देख रहे है for last five यहां कि पांस साल से है यहां पे पांस साल से है क्या किस लिए है option है आपके worked is working has been working तो जैसे ही समय का यहां पे दिया वाभी मैंने पार और सिंस का बताया था तो क्या हो जाएगा has been working यानि कि what यहां पे पांस साल से काम कर रहा है यहां पे he has been working हो जाएगा next बात कर लेते question number six की यहां पे I him for long time यानि कि I him for long time यानि बहुत समय से मैं उसको क्या होगा आपके तो यहां पे I है have known am knowing यानि कि I am knowing him ऐसा आपको I am knowing him यह नहीं हो सकता यहां से आपका I have known I have known यानि कि मैं उसको बहुत दिनों से जान चुका हूँ I have known तो यहां पे I have known him तो यहां पे have known हो जाएगा him for a long time next बात कर लेते question number seven की the baby dash है all morning यहां पे है cries has been crying यहां पे देख रहे हैं आपके morning का है morning, evening, weeks ऐसे आपके जैसे ही रहेंगे यह आप यह परजन परफेक्ट continuous की बात कर रहा है उसमें क्या होता है बेबी है आपके third person का singular number तो simply has been crying तो यहां पे has been crying option हो जाएगा तो यह has been crying यहां पे correct हो जाएगा the baby has been crying all morning यानि की सुबा से ही वो रो रही है बच्चा जो भी है वो रो रहा है next बात कर लेते question number 8 की तो यह है I- Rahul at the Jew तो यह आपका question है यह past tense से select आ गया है तो इसको बाद में देखेंगा इसे मैं बता देता हूं कि past indefinite का है तो past indefinite में B2 लगता है यहां पे तो C का साव होता है simply I saw Rahul at the Jew यानि की मैंने Rahul को जू में देखा यहां से साव हो जागा past indefinite जब करेंगे तो उसमें आपको अच्छे समझ में आएगा next बात करने ते question number 9 की तो यहां पे है I-Kumar this week तो यहां पे क्या है कि क्या हो सकता है एक है आपके haven't seen यानि की मैं नहीं देख चुका हूँ एक सब्ता से यानि की इस week नहीं देखा हूँ नहीं देखा हूँ देखा हूँ तो I-Didn't see और मैं नहीं देखा हूँ तो इसमें haven't seen भी आप यूज कर सकते है तो यहां से आपके हो जाएगा didn't see इसमें की यानि की आपका didn't see भी यूज करते है यह भीवन है और didn't पहले से यहां पे लग चुका है तो यहां पे haven't seen आपके अभी present की बात कर रहे haven't seen यहां पे हो जाएगा और didn't see भी होगा यह आप देखेंगे इसमें past tense में past tense जब पढ़ेंगे तब यह दोनों combined हैं आपके haven't seen भी हो सकता है didn't see भी आपके हो सकता है यहां से next बात कर लेते हैं last question की question number 10 this paper dash twice weekly तो यहां पे है is appearing appearing appears तो यहां भी कि यह जो paper है सब्ता हमें दो बार आता है ऐसा आप देख सकते हैं यहां से आपको प्रतीत हो रहा है कि आता है तो the this paper appears यानि कि this paper appears twice weekly तो यह आपके present indefinite का है और यह जो this paper की बात कर रहा है यह आपके third person का singular number है यहां से appears हो जाएगा this paper appears twice weekly तो यह थे कुछ questions तो आप लोगों को I think clear हुआ होगा और जैसे ही 10s खतम होगा total 50 questions में आप लोगो practice करने के लिए दूँगा ऐसे ही question जो की exam में आए हुए है तो कैसा लगा हमारा वीडियो अगर अच्छा लगे तो like कीजिए share कीजिए comment करें और जिन लोगों नहीं तक चैनल को subscribe नहीं किया है वो चैनल को subscribe कर ले और आपके फिर से next जो आपके English का वीडियो आएगा उसमें past tense का आएगा फिर future tense का टेंसम 3 वीडियो में complete करेंगे so thank you for watching cmt stay tuned cmt